Hello friends, welcome back to our YouTube channel study wire. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का practice set नंबर वन। तो मित्रों, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हम बहुत ही जल्द चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी के भी practice set अपलोड करने वाले, तो यही है हमारा practice set नंबर वन। तो मित्रों, आप सारे के सारे practice set देखिए और इन practice set में हम ऐसे ही प्रश्नों को शामिल कर रहे हैं जिस प्रकार से परीक्षा में आते हैं। ठीक है मित्रों, तो आप ये कोशिश कीजिएगा कि थर्टी में से ट्वेंटी एट क्वेश्चन आप लोगों के सही हो, है ना, पूरे के पूरे क्वेश्चन सही करने की कोशिश कीजिएगा तो आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए हम बात करते हैं हमारे practice set के क्वेश्चन नंबर वन की। ओके, तो ये हमारा practice set का क्वेश्चन नंबर वन, विकासात्मक मनोविज्ञान में जीवन का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, विकासात्मक मनोविज्ञान में जीवन का अध्ययन किया जाता है। यहाँ पर मनोवैज्ञानिक लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर आप ये कर लीजिए मनोविज्ञान। ओके, तो यहाँ पर मतलब विकासात्मक मनोविज्ञान में जीवन का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए गर्भकाल से किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी जन्म से जीवन पर्यंत, या ऑप्शन नंबर डी किशोरा अवस्था में। ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा जन्म से, क्योंकि विकासात्मक मनोविज्ञान में हम जीवन का अध्ययन जन्म से करते हैं। जन्म से जैसे कि <coughs> यहाँ पर पूरी की पूरी अवस्थाएं आ जाएगी, जैसे कि शैशवावस्था, गर्भावस्था, बचपनावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, सारी की सारी अवस्थाएं कहाँ से आ जाएगी, जन्म से आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर हम विकासात्मक मनोविज्ञान में जीवन का अध्ययन कहाँ से करते हैं, जन्म से करते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो यहाँ पर अगला प्रश्न जो दिया हुआ है वो है मस्तकाधोमुखी एवं निकट से दूर का क्रम किस क्रिया का अंग माना गया है। ठीक है, मस्तकाधोमुखी एवं निकट से दूर का क्रम किस क्रिया का अंग, अंग माना गया है। ऑप्शन नंबर ए चेतना का, ऑप्शन नंबर बी विकास का, ऑप्शन नंबर सी विवृद्धि का, ऑप्शन नंबर डी संशोधन का। तो मित्रों, आप लोगों ने ये सिद्धांत जरूर पढ़ा होगा, मस्तकाधोमुखी एवं निकट दूर के विकास का सिद्धांत। ठीक है, मस्तकाधोमुखी विकास के सिद्धांत में क्या होता है कि बालक के सबसे पहले मस्तक का मतलब मस्तक का क्या होगा, विकास होगा, उसके बाद में उसका मतलब उसके नीचे वाले पार्ट का विकास होगा। लेकिन निकट दूर के विकास क्रम का सिद्धांत ये है कि बालक के पहले केंद्रीय भाग का विकास होगा। ठीक है, बालक का केंद्रीय भाग मतलब कि नाभि, नाभि से फिर इधर साइड विकास होगा उसका, फिर इधर साइड विकास होगा। तो ये हो गया आपका निकट दूर विकास का क्रम। ठीक है, तो ये <clears throat> विकास से संबंधित है। ठीक है मित्रों, तो ये क्या है, विकास से संबंधित है। ओके, अब बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीन, लड़का पैदा होने के लिए उत्तरदायी क्रोमोसोम है। ठीक है, मतलब लड़का पैदा होने के लिए जो होने वाली संतान है वो अगर बालक है तो उसके लिए कौन सा क्रोमोसोम उत्तरदायी होता है। ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर हम बात करेंगे एक्स एक्स, तो ये गर्ल के लिए होता है। एक्स पी ये कोई ऐसा मतलब क्रोमोसोम नहीं, क्रोमोसोम नहीं होता है। Option number C X Y and then C X, तो सी एक्स भी क्रोमोसोम नहीं होता है, एक्स पी भी नहीं होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा मित्रों हमारा आंसर एक्स वाई, क्योंकि एक्स एक्स लड़की के लिए रहता है और एक्स एक्स लड़के के लिए रहता है। ठीक है, तो ये हो गया, हमने टेंथ में पढ़ा हुआ है ये, तो आ, हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। <clears throat> तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, प्राकृतिक पर्यावरण में सम्मिलित होता है, ठीक है, प्राकृतिक पर्यावरण में क्या सम्मिलित होता है? ऑप्शन नंबर ए वंशानुक्रम, ऑप्शन नंबर बी जैव अजैव, ऑप्शन नंबर सी परिवार, ऑप्शन नंबर डी पशु, ठीक है मित्रों। तो देखिए यहाँ पर आप बिल्कुल कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, ये छोटा सा क्वेश्चन है पर ये हमें कंफ्यूज कर सकता है, ठीक है। अब इन्होंने क्या पूछा है कि प्राकृतिक पर्यावरण में सम्मिलित होता है, तो वंशानुक्रम भी होता है, पर्यावरण परिवार भी होता है और पशु भी होते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति नया है जिसने मतलब, मतलब वैसे ही पढ़ा हुआ है सरसरी नज़र से, या वो उतना ज़्यादा अटेंशन नहीं दे पा रहा है प्रश्न पर, तो वो इतने सरल क्वेश्चन को भी रॉन्ग कर देंगे। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा मित्रों वो हो जाएगा हमारा जैव और अजैव, ठीक है, क्योंकि जो लिविंग और नॉन लिविंग जो मतलब बायोटिक अबायोटिक कंपाउंड्स होते हैं पर्यावरण के, ठीक है, कंपोनेंट्स जो होते हैं बायोटिक और अबायोटिक, जिसमें जैव और अजैव। अब जैव और अजैव में तो सारी चीज़ें आ जाएगी, जैव में परिवार भी आ जाएगा, जैव में पशु भी आ जाएगा, वंशानुक्रम भी आ जाएगा। अजैव में हमारे और भी आ जाएगी, जैसे कि प्राकृतिक में जलवायु आ जाएगी, हमारा तापमान आ जाएँगे, ये भी हमारे पर्यावरण में सम्मिलित है। तो यहाँ पर कौन सा आंसर आ जाएगा मित्रों, जैव और अजैव, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर। प्लीज़ आप क्या कीजिएगा, जैसे क्वेश्चन आते हैं तो उन्हें एक बार अच्छे से पढ़िए, समझिए, उसके बाद आप आंसर लगाइएगा, बिल्कुल सही आंसर पे जाओगे। अब चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, प्रश्न नंबर पाँच। <clears throat> सॉरी, ओके, तो ये प्रश्न नंबर पाँच, निम्न में से कौन सा सीखने के नियम से सम्मिलित नहीं है? ठीक है, निम्न में से कौन सा है जो सीखने के नियम से सम्मिलित नहीं है? सीखने के नियम दिए हुए थार्नडाइक जी ने, ठीक है, सीखने के नियम दिए हुए थार्नडाइक ने तीन मेन नियम दिए हैं और उसमें सात मतलब छः से सात और भी उपनियम दिए गए हैं। तो यहाँ पर हमें बताना है कि कौन सा है जो सीखने के नियम से संबंधित नहीं है। ऑप्शन नंबर ए अभ्यास का, ऑप्शन नंबर बी तत्परता का, ऑप्शन नंबर सी खेल का, ऑप्शन नंबर डी प्रभाव का। तो कौन सा ऐसा नियम है जो सीखने से संबंधित नहीं है? तो मित्रों अभ्यास का नियम भी है, तत्परता का नियम भी है और प्रभाव का भी नियम है। प्रभाव अप्रभाव नियम उसे कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो नियम से संबंधित नहीं है वो है खेल का, ठीक है। थार्नडाइक जी ने खेल का कोई नियम नहीं दिया है, तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब यहाँ पर आप याद रखिएगा कि थार्नडाइक, थार्नडाइक ने सीखने संबंधी थार्नडाइक ने सीखने संबंधी नियम दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो ये हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर छः, ठीक है। मित्रों आप क्या कीजिएगा, मतलब प्रश्नों को थोड़ा समझ कर पढ़िए, ठीक है। ओके, ये प्रश्न नंबर छः, शैशवावस्था मानव विकास का प्रमुख, मानव विकास की प्रमुख अवस्था है, ठीक है। शैशवावस्था मानव विकास की प्रमुख अवस्था है, वो हमें बताना है कि है यहाँ पर, मतलब कि थोड़ा सा टाइप हो गया है। तो शैशवावस्था मानव विकास की प्रमुख अवस्था है, वो हमें बताना है क्या।
ऑप्शन नंबर ए प्रथम अवस्था है, ऑप्शन नंबर बी द्वितीय अवस्था है, ऑप्शन नंबर सी तृतीय अवस्था है, ऑप्शन नंबर डी चतुर्थ अवस्था। कौन सी अवस्था है? तो मित्रों शैशवावस्था जो है वो मानव विकास की प्रथम अवस्था है, ठीक है। शैशवावस्था मानव के विकास की प्रथम अवस्था है, ठीक है। क्या हो जाएगा मित्रों आंसर? ऑप्शन नंबर ए प्रथम अवस्था है, ओके। गर्भावस्था भी होती है लेकिन वो जन्म के पहले होती है, ठीक है। तो वो मानव विकास की वो भी अवस्था है, परंतु प्रथम अवस्था यहाँ पर शैशवावस्था को ही माना गया है, ठीक है। तो आप भी यही लगाइएगा। बढ़ेंगे अब अगले प्रश्न की ओर। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात, बालक की व्यक्ति की नींव किस अवस्था में बढ़ती है? ठीक है, मतलब बालक के व्यक्तिगत, बालक की व्यक्तित्व की नींव किस अवस्था में पड़ती है? व्यक्तित्व की नींव मतलब उसकी पर्सनालिटी किस अवस्था में बनेगी? क्या वो शैशवावस्था में बनेगी, क्या गर्भकालीन अवस्था में बनेगी, बचपना अवस्था में, और इनमें से कोई नहीं। ठीक है मित्रों, तो यहाँ पर जो आंसर होगा हमारा वो हो जाएगा सी, ठीक है। मतलब बालक का जो व्यक्तित्व होता है वो बचपन में बनता है, थोड़ा थोड़ा, मतलब कहना चाहिए कि बालक के व्यक्तित्व का निर्माण जो होता है वो बचपन में होता है, अपने आस पड़ोस से सीखता है, अपने परिवार वालों से सीखता है, तो थोड़ा थोड़ा सा बचपन में ही क्या होता है उसके व्यक्तित्व का निर्माण होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी। बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। ओके, पियाजे के अनुसार दिया हुआ है यहाँ पर प्रश्न नंबर आठ, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं को बांटा गया है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। पियाजे, जीन पियाजे जी का आपने सिद्धांत पढ़ा होगा, ठीक है। विकास मनोविज्ञान मतलब बच्चों के संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत इन्होंने दिया गया है। अब उसको कितनी अवस्था में बांटा गया है वो देखना। ऑप्शन नंबर ए चार भागों में, ऑप्शन नंबर सी तीन भागों में, ऑप्शन नंबर सी दो भागों में, ऑप्शन नंबर डी पाँच भागों में। तो मित्रों यहाँ पर जो आंसर होगा हमारा वो है हमारा चार भागों में, ठीक है। तो उन्होंने पियाजे की संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं को, मतलब पियाजे जी ने बालक के संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं को चार भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर इस सिद्धांत को प्लीज़ बहुत अच्छे से पढ़िए, चारों जो उसकी अवस्थाएँ हैं उसे बहुत अच्छे से पढ़िए। मूर्त संक्रियात्मक अवस्थाएँ, प्राक संक्रियात्मक, मतलब जैसे उसे एक डिटेल में दिया हुआ है, तो प्लीज़ आप इस सिद्धांत को पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सीडीपी के लिए, ठीक है। बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ, ठीक है। <clears throat> अनुकरण की प्रक्रिया में सर्वप्रथम शिशु अनुकरण करता है। अनुकरण यानी कि देखकर सीखना, ठीक है। अनुकरण की प्रक्रिया में सर्वप्रथम शिशु जो है वो अनुकरण किसका करता है वो हमें बताना। ऑप्शन नंबर ए व्यंजन वर्णों का, ऑप्शन नंबर बी स्वर वर्णों का, ऑप्शन नंबर सी स्वर एवं व्यंजन वर्णों का, ऑप्शन नंबर डी शब्दों का, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा मित्रों वो हो जाएगा स्वर वर्णों का, ठीक है। क्या हो जाएगा? स्वर वर्णों का, यानी कि सबसे बच्चा, सबसे पहले बच्चा क्या करता है, स्वर वर्णों का अनुकरण करता है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा बच्चा जब छोटा होता है तो वो कोई वर्ड नहीं बोलता है, व्यंजन नहीं बोलता है, ठीक है, शब्द भी नहीं बोलता है, और स्वर और व्यंजन दोनों का भी एक साथ नहीं करता है। वो क्या करता है, सबसे पहले वो करता है शिशु, शिशु बोला है उन्होंने, मतलब स्वर वर्णों का, जैसे आ, ऐसे करके कुछ स्वर निकालता है वो, है ना। आप लोग नोटिस कीजिएगा छोटे बच्चों को, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी, स्वर वर्णों का। अगर हम बच्चे को, बच्चा छोटा है काफ़ी, एक डेढ़ साल का है, तो हम बच्चे को बोलेंगे कि बेटा मम्मा बोलो, तो वो मम्मा नहीं बोलेगा, वो क्या बोलेगा, माँ माँ करके, वो माँ मतलब ये स्वर निकालेगा, ठीक है। तो ये हो गया आंसर। माँ भी साफ साफ नहीं बोलेगा, स्वर निकालेगा वो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। <clears throat> मैं कोशिश पूरी पूरी कर रही हूँ आप लोगों को समझाने की, ठीक है। ओके, तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दस, मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है, साइंस का क्वेश्चन है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए गल ग्रंथि को, ऑप्शन नंबर बी उपग उपगल ग्रंथि को, ऑप्शन नंबर सी उपवृक्क ग्रंथि को, ऑप्शन नंबर डी पीयूष ग्रंथि को, ठीक है। तो ये एड्रिनल, नॉन एड्रिनल, ये कुछ कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा मित्रों वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जा, जानते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था एक, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ग्रंथि वाला क्वेश्चन इन्होंने क्यों इंक्लूड किया है, क्योंकि विकास का कहीं ना कहीं संबंध ग्रंथियों से है, मानसिक विकास का, शारीरिक विकास का, ठीक है। और विकास ही हम पढ़ रहे हैं, बाल विकास, तो पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जानते हैं, ठीक है मित्रों। तो अब बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो यह प्रश्न, प्रश्न नंबर ग्यारहवा, सिंपल सा क्वेश्चन है, अच्छा सा। बालक की प्रथम पाठशाला है, ऑप्शन नंबर ए परिवार, समाज, गांव, विद्यालय, ठीक है। तो बालक की प्रथम पाठशाला क्या है मित्रों, परिवार, ठीक है। और उसकी प्रथम जो शिक्षिका होती है वो होती है उसकी मम्मी, ठीक है। मतलब बालक की प्रथम पाठशाला है उसका परिवार, और पहला जो शिक्षक होता है वो होती है उसकी माँ, ठीक है। हमारे भी पहला शिक्षक हमारी माँ ही है, ठीक है। तो हम बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बारहवां, बालक का सामाजिक विकास प्रभावित होता है, ठीक है। बालक का सामाजिक विकास प्रभावित होता है, ऑप्शन नंबर ए सामाजिक आर्थिक स्तर से, ऑप्शन नंबर बी विद्यालय से, ऑप्शन नंबर सी परिवार से, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो बालक का सामाजिक विकास किससे प्रभावित होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आ जाएगा सामाजिक आर्थिक स्तर से तो नहीं होता है, विद्यालय से और परिवार से, तो इन दोनों से, मतलब यहाँ पर अगर हम बात करें तो इनमें से इनमें से कोई नहीं दे दिया है, यहाँ पर दिया हुआ है इनमें से सभी, ठीक है। सॉरी मैंने थोड़ा जल्दी जल्दी में रॉन्ग पढ़ लिया। तो इनमें से सभी यानी कि ये हो जाएगा हमारा आंसर। सामाजिक आर्थिक स्तर से भी होता है, विद्यालय से भी होता है, परिवार से भी होता है, और विद्यालय और परिवार से तो होता ही होता है, ठीक है। तो सामाजिक विकास प्रभावित होता है, ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी से बालक के सामाजिक विकास का विकास प्रभावित होता है, ठीक है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। <clears throat> तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर थर्टीन, सृजनात्मकता की पहचान होती है, ठीक है, सृजनात्मकता की पहचान होती है। ऑप्शन नंबर ए पुराने व्यवहार से, ऑप्शन नंबर बी चित्रकला से, ऑप्शन नंबर सी संगीत से और नवीन परिणाम से। सृजनात्मकता, सृजनात्मकता का मतलब क्या होता है मित्रों? सृजनात्मकता यानी कि कुछ नया करना, ठीक है, नया करना यानी कि कुछ सृजन करना, कुछ बनाना, ठीक है, कुछ नया बनाना, कुछ नया सृजन करना, ये हो गया हमारा सृजनात्मकता, ठीक है। तो क्या पुराने व्यवहार से नहीं, चित्रकला से भी नहीं, संगीत से भी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा नवीन परिणाम से, कुछ नया बना रहा है बच्चा, ठीक है, क्या हो रहा है, कुछ नया बना रहा है। जैसे हमने उसको वेस्ट मटेरियल कुछ दे दिया, प्लास्टिक की बॉटल्स दे दी या कुछ भी दे दिया और उसे हमने ये कहा कि बेटा इससे कुछ यूज़फुल थिंग्स बनाना है आपको, तो वो कुछ ना कुछ क्या बनाएगा, उन सबसे नया बनाएगा, ठीक है, या पुराना जैसे का वैसा ही नहीं करेगा, ठीक है। चित्रकला और संगीत से उतना अधिक सृजनात्मकता का पता नहीं चलता है, क्योंकि देखिए संगीत तो है वो नॉर्मल कोई भी कहना चाहिए कि जिसे थोड़ा बहुत शौक है वो गा लेता है, चित्रकला भी बहुत से बच्चे कर लेते हैं, लेकिन अगर कुछ नया बन रहा है मतलब सृजन, सृजनशील है वो बच्चा जो नया बना रहा है, ठीक है। तो आई थिंक आप समझ पाए होंगे। <clears throat> प्रश्न नंबर फोर्टीन, हम करके सीखते हैं किसने कहा? ठीक है, हम करके सीखते हैं ये किसने कहा है? ये स्टेटमेंट है छोटा सा, बहुत अच्छा स्टेटमेंट लगा मुझे तो ये कि हम करके सीखते हैं। Option number A doctor Mace ने, योकम ने, सिम्पसन ने, कोलोसेनिक ने, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सिम्पसन ने। क्या हो जाएगा मित्रों? सिम्पसन ने। सिम्पसन ने क्या कहा कि हम करके सीखते हैं, ठीक है, मतलब करके सीखने पर इन्होंने बल दिया सिम्पसन जी ने, ठीक है। बात करेंगे अगले अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रवा, समस्या बालक है, ठीक है, समस्यात्मक बालक जो होता है वो हमें बताना है, ठीक है। जैसे कि स्कूल अगर हम एक टीचर है तो हमें बहुत सारे टाइप के बालक मिलते हैं, कुछ समस्या समस्यात्मक बालक होते हैं, उपद्रवी बालक होते हैं, बहुत ही उद्दंड बालक होते हैं, ठीक है, स्कूल से भाग जाने बालक होते हैं, तो ये होते हैं हमारे समस्या समस्यात्मक बालक, ठीक है। और इनके अध्ययन के लिए केस अध्ययन विधि का उपयोग किया जाता है, ठीक है मित्रों। आप थोड़ा सा क्या मैं जो बोल रही हूँ उस पर भी ध्यान दीजिए। केस अध्ययन विधि का उपयोग किया जाता है इनके अध्ययन के लिए, ठीक है। केस स्टडी मेथड जो होती है वो समस्यात्मक बालकों के लिए उपयोग की जाता है। और केस अध्ययन मेथड में क्या होता है कि हम बालक की पूरी हिस्ट्री निकालेंगे, उसके परिवार की स्थिति निकालेंगे, उसके परिवार में कौन-कौन से है, कौन-कौन सदस्य है, वो किस बैकग्राउंड से स्कूल आता है, उसके आसपास का वातावरण कैसा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा समस्यात्मक बालक। चोरी करने वाला बालक, झूठ बोलने वाला बालक, माता-पिता का कहना ना मानने वाला बालक और इनमें से सभी, ठीक है मित्रों। तो यहाँ पर जो आंसर होगा ना, चोरी करने वाला बालक भी समस्यात्मक बालक है, झूठ बोलने वाला बालक भी समस्यात्मक बालक, और अपने मम्मी पापा का जो कहना नहीं मानता है, जो अपने अभिभावक का कहना नहीं मानता है, वो भी एक प्रकार का समस्यात्मक बालक है। तो इनमें से सभी क्या होगा मित्रों, हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, इनमें से सभी, ठीक है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। <clears throat> तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सोलवा, ठीक है, बालक का मानसिक स्वास्थ्य निर्भर करता है, ठीक है, बालक का मानसिक स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है वो हमें बताना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए विद्यालय पर, ऑप्शन नंबर बी परिवार पर, ऑप्शन नंबर सी समुदाय पर, ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी पर, ठीक है। तो बालक का जो मानसिक स्वास्थ्य है मित्रों वो अपने परिवार पर ही निर्भर करेगा, क्योंकि बच्चा जितना मतलब कहना चाहिए बच्चा सबसे ज़्यादा अगर इफेक्टेड होता है तो वो अपने परिवार से होता है, ठीक है। और विद्यालय जो है वो तो उसकी द्वितीय द्वितीय अवस्था है, मतलब विकास का द्वितीय द्वितीय सीढ़ी है उसकी, ठीक है, मतलब विकास की द्वितीय सीढ़ी है कहना चाहिए। ये पहली सीढ़ी हो गई परिवार, और दूसरी सीढ़ी जो है वो हो गया हमारा विद्यालय, ठीक है। और तीसरी सीढ़ी जो हो गया वो बाहर का समाज या बाहर का वातावरण वो हो गया, ठीक है। लेकिन पहली सीढ़ी जो है वो तो हमारा परिवार ही है, ठीक है, क्योंकि परिवार से ही हम सबसे ज़्यादा कनेक्शन में रहते हैं और परिवार से ही सबसे ज़्यादा हम इफेक्टेड होते हैं। तो मानसिक स्वास्थ्य बोला है मतलब हमारी मेंटलिटी, हमारी फैमिली जिस तरीके से है वैसी ही रहेगी। जैसे हमारे फैमिली में अगर बहुत ही ज़्यादा झगड़े हो रहे हैं या बहुत कहना चाहिए कलेश हो रहा है तो हमारी मेंटलिटी भी वैसी रहेंगी। लेकिन अगर हमारी हैप्पी हेल्दी फैमिली है तो हम बहुत अच्छे से अपना मानसिक विकास भी हमारा बहुत अच्छे से होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ पाए होंगे कि हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी ही होगा, ठीक है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। सो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सत्रह, हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए। हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए मतलब हाथ से कुछ बनाने की शिक्षा दी जानी चाहिए सामान्य बालक को, ऑप्शन नंबर बी पिछड़े बालक को, ऑप्शन नंबर सी मंदबुद्धि बालक को, ऑप्शन नंबर डी प्रखर बुद्धि वाले बालक को। तो मित्रों यहाँ पर जो आंसर है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि देखिए <clears throat> अगर हम आ, मतलब हस्तशिल्प की शिक्षा यानी कुछ हाथ से बनाने की शिक्षा या हस्त कौशल की शिक्षा हम सामान्य बालक को देंगे तो सामान्य बालक तो कुछ भी कर सकता है, ठीक है, मतलब उसकी औसत बुद्धि है वो कुछ भी कर सकता है, अच्छे से अच्छे व्यवसाय में वो जा सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि पिछड़े बालक नहीं जा सकते, परंतु सिर्फ और सिर्फ हमें उसे एक गाइडेंस करने की ज़रूरत होती है, एक गाइड करने की ज़रूरत होती है। पिछड़े बालक में भी बहुत ही अच्छी क्षमताएँ होती है आगे बढ़ने की, बस इतना होता है कि उन्हें मतलब कहना चाहिए कि उन्हें कोई गाइड नहीं करता या कहना चाहिए एक, एक उन्हें सपोर्ट करने वाला नहीं होता है, ठीक है। तो पिछड़े बालक को अगर हम हस्तशिल्प की शिक्षा देंगे, ठीक है, जो बच्चा पिछड़ा हुआ है उसे हम हस्तशिल्प की शिक्षा देंगे, जो व्यक्ति पिछड़ा हुआ है उसे हम हस्तशिल्प शिल्प की शिक्षा देंगे तो वो काफ़ी कुछ आगे जाकर कर लेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और प्रखर बुद्धि वाले वाले बालक को तो वो खुद ही कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। यह हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अठारहवां, ठीक है, निरीक्षण विधि में किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए अपना अध्ययन, ऑप्शन नंबर बी अपने व्यवहार का अध्ययन, ऑप्शन नंबर सी दूसरों के व्यवहारों का अध्ययन और ऑप्शन नंबर डी व्यवहार विश्लेषण, ठीक है मित्रों। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो हो जाएगा दूसरों के व्यवहारों का अध्ययन, ठीक है। मतलब हम निरीक्षण विधि में क्या करते हैं, दूसरों के व्यवहारों का अध्ययन करते हैं निरीक्षण विधि में। देखिए मैंने एक थ्योरी का क्वेश्चन, एक थ्योरी का लेक्चर अपलोड किया था, उसमें निरीक्षण विधि को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। निरीक्षण विधि में क्या होता है, जो निरीक्षण करता होता है वो क्या करता है, जिसका निरीक्षण करना होता है उसे स्वतंत्र वातावरण में, मतलब स्वतंत्र, उस पर किसी भी प्रकार की बॉन्डिंग नहीं होती, स्वतंत्र वातावरण में क्या होता है कि उसे न देखता है, ठीक है, उसके व्यवहारों का अध्ययन करता है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी। बात करेंगे अगले प्रश्न की, तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नाइनटीन, ठीक है, सतत व्यापक मूल्यांकन में व्यापक शब्द का अभिप्राय है। सतत और व्यापक मूल्यांकन में व्यापक शब्द का अभिप्राय क्या होगा? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। सतत और व्यापक मूल्यांकन जैसा कि एन सी एफ, ठीक है, एन सी एफ जीरो पाँच में भी ये कहा गया है कि बच्चों का सतत और व्यापक मूल्यांकन होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमें बताना है कि क्या अभिप्राय है भाई सतत और व्यापक में व्यापक शब्द का, ठीक है। सतत मतलब तो निरंतर हो जाएगा, अब व्यापक का अर्थ हमें निकालना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए संज्ञानात्मक, ऑप्शन नंबर बी सहसंज्ञानात्मक, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, और इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो ए और बी दोनों, क्योंकि देखिए व्यापक का मतलब होता है सर्वांगीण विकास, ठीक है, जिसमें आपका संज्ञानात्मक भी आ जाएगा और सहसंज्ञानात्मक भी आ जाएगा। मानसिक विकास, बौद्धिक विकास, शारीरिक विकास, उसकी जो भी आदतें हैं, मतलब कहना चाहिए सर्वांगीण, ठीक है। सर्वांगीण एक बहुत ही बड़ा शब्द है सर्वांगीण, ठीक है। तो सर्वांगीण का अर्थ होता है सभी क्षेत्र में विकास, ठीक है, सभी क्षेत्रों में विकास। तो ये हो गया हमारा सर्वांगीण विकास। अब मेरा जो ये बनाने का उद्देश्य है, मतलब ये जो एरोज मैंने बनाए हैं वो जीवन के सभी क्षेत्रों की बात हो रही है। यहाँ पर सर्वांगीण विकास होना चाहिए, बच्चे विषय में भी उतने परफेक्ट रहना चाहिए, बच्चों का नैतिक नैतिकता भी बहुत अच्छे से विकसित होना चाहिए, ठीक है। मतलब सर्वांगीण बोला है, सभी क्षेत्रों में विकास बोला है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों। ये इसका मतलब होता है व्यापक, ठीक है, व्यापक का अर्थ यही होता है। अब ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ट्वेंटी, ठीक है। इसके पहले भी हमने ये सॉल्व किया था, ब्रेल लिपि का प्रयोग निम्न में से किनके लिए किया जाता है, ठीक है। ब्रेल लिपि का प्रयोग निम्न में से किनके लिए किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए शारीरिक एवं निःशक्त, ऑप्शन नंबर बी दृष्टिबाधितों के लिए, ऑप्शन नंबर सी वचन बाधित के लिए, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों ये आपको पता है कि ब्रेल लिपि का संबंध जो है वो दृष्टिबाधितों के लिए किया जाता है। छः जो होते हैं वो बिंदु होते हैं ब्रेल लिपि में, ठीक है, और उभरे हुए होते हैं ये, उभार कर उन्हें लिखा लिखते हैं, और जो दृष्टिबाधित होते हैं वो छूकर उन्हें पढ़ते हैं, छूकर महसूस करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन।
ओके, बुद्धि पर वंशानुक्रम का प्रभाव होता है। बुद्धि पर वंशानुक्रम का प्रभाव कहा गया है। जैसे हमारी जो बुद्धि है उस पर हमारे वंशानुक्रम का, जेनेटिक्स का भी प्रभाव पड़ता है। ये कौन से मनोवैज्ञानिक ने कहा गया है? ऑप्शन नंबर ए गैसेल ने, ऑप्शन नंबर बी गाल्टन ने, ऑप्शन नंबर सी टर्मन ने, option number D doctor Mathur ने। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर जो होगा मित्रों वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, टर्मन ने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया है। ठीक है, अब याद रखिएगा टर्मन ने बुद्धि का सिद्धांत दिया और उन्होंने ये कहा है कि भाई बुद्धि पर वंशानुक्रम का भी प्रभाव पड़ता है। ठीक है, वंशानुक्रम का प्रभाव मतलब कि जिस तरीके से माता पिता, जिस तरीके से हमारे पूर्वज, दादा दादी, नाना नानी, जो भी हमारा वंशानुक्रम है उनकी जैसी बुद्धि रही होगी वैसी ही बुद्धि हमारी भी होगी और वंशानुक्रम का प्रभाव हमारी बुद्धि पर पड़ेगा ही पड़ेगा, ये उन्होंने कहा है टर्मन जी ने। ठीक है, अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो ये है मित्रों हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बाईस, मनुष्य का व्यवहार मुख्यतः किससे प्रेरित होता है? ठीक है, मनुष्य का जो व्यवहार है वो किससे प्रेरित होता है वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए कौशल से, ऑप्शन नंबर बी अभिक्षमता से, ऑप्शन नंबर सी अभिवृत्ति से, ऑप्शन नंबर डी बुद्धि से। ठीक है, तो मनुष्य का व्यवहार जो है वो बुद्धि से प्रेरित होता है। ठीक है, बुद्धि से प्रेरित होता है मतलब हम हमारी बुद्धि से ही सारी चीज़ें सोच सकते हैं, उसी से हम प्रेरित होते हैं। ठीक है, बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। तो ये है मित्रों हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेईस, व्यक्ति से संवाद करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? संवाद मतलब कि बातचीत। ठीक है, व्यक्ति से संवाद करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, बातचीत करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए संप्रेषण, ऑप्शन नंबर बी ग्राहता, ऑप्शन नंबर सी प्रदाता, ऑप्शन नंबर डी संचारकर्ता। देखिए ग्राहता, प्रदाता और संचारकर्ता का मीनिंग हमको बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा। ठीक है, अब ग्राहता मतलब कि जो सुन रहे हैं श्रोता हो जाएंगे, प्रदाता मतलब जो बोल रहे हैं वो हो जाएंगे, और संचारकर्ता जो मीडियम है वो हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा आंसर जो होगा वो होगा संवाद करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, कम्युनिकेशन, संप्रेषण। ठीक है, जो बातचीत करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है मित्रों, संप्रेषण यानी कि कम्युनिकेशन। ठीक है, ये हमारा अब अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौबीस, शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापक को इसलिए करना चाहिए। जो शिक्षा मनोविज्ञान है, जो चाइल्ड पेडागॉजी है, जो एजुकेशन पेडागॉजी है, ठीक है, सॉरी साइकोलॉजी है, जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है, उसका अध्ययन अध्यापक को क्यों करना चाहिए? एक अध्यापक होने के नाते हमें साइकोलॉजी क्यों पढ़ना चाहिए वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए, इससे शिक्षण को आत्मीय संतुष्टि मिल सके। ऑप्शन नंबर बी, इससे बहुत दूसरों को प्रभावित कर सके। ऑप्शन नंबर सी, इससे वह अपनी परीक्षाओं में प्रथम आ सके। और ऑप्शन नंबर डी, इसकी सहायता से अपने शिक्षण को अधिक प्रभावशाली बना सके। ठीक है मित्रों, तो अगर एक <clears throat> शिक्षक साइकोलॉजी पढ़ रहा है, ठीक है, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि इससे वो अपने शिक्षा शिक्षण कार्य को बहुत अच्छे से संभाल सके, बहुत अच्छे से उसको प्रभावशाली बना सके। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी।
अब ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव। एक बालक की वास्तविक आयु बारह वर्ष है तथा मानसिक आयु पंद्रह वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धांक मतलब यहाँ पर I Q I Q जो है ये सूत्र से ज्ञात किया जाता है, ठीक है। तो एक बालक की वास्तविक आयु बारह वर्ष है और उसकी मानसिक आयु जो है वो पंद्रह वर्ष है, उसका बुद्धि लब्धांक कितना होगा वो हमें बताना है, ठीक है मित्रों। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर मतलब ऑप्शंस की बात करें एक सौ पच्चीस, एक सौ बीस, अस्सी और सौ, तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा मित्रों एक सौ पच्चीस, ठीक है। क्या हो जाएगा हमारा आंसर जो होगा वो हो जाएगा एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पर एक सूत्र के द्वारा ये निकाला जाता है, ठीक है। तो आप प्लीज़ इसे देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ऐसा क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। तो बढ़ेंगे अब अगले प्रश्न की ओर। ओके, प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स, पाठ्यक्रम होना चाहिए, जो सिलेबस है वो कैसे होना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए छात्र केंद्रित, ऑप्शन नंबर बी विद्यालय केंद्रित, ऑप्शन नंबर सी शिक्षक केंद्रित, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा मित्रों वो हो जाएगा हमारा छात्र केंद्रित। देखिए आप एक बात बहुत अच्छे से याद रख लीजिएगा कि जैसे हमारा पाठ्यक्रम, ठीक है, पाठ्यक्रम जो है वो भी छात्र केंद्रित होना चाहिए, पाठ्यचर्या जो है, पाठ्यचर्या जो है वो भी छात्र केंद्रित होना चाहिए, ठीक है। हमारे स्कूल का पूरा एजुकेशन सिस्टम है, पूरा एजुकेशन सिस्टम है वो भी छात्र केंद्रित होना चाहिए। मतलब ये जो है सारी जो सुविधाएँ हैं, सारा जो एजुकेशन बोले तो वो छात्र के लिए है, ठीक है। मतलब सभी चीज़ें जो बनाई जा रही है, सभी सिस्टम में जो भी जो भी नीति अपनाई जा रही है वो छात्र को केंद्र में रखकर ही अपनाई जाती है। यानी कि पूरा एजुकेशन सिस्टम का मुख्य बिंदु क्या है, छात्र ही है, ठीक है। क्या है, छात्र ही है। तो आप देखिए ऐसे प्र, इस प्रकार के अगर प्रश्न आएंगे तो आप ये चीज़ बिल्कुल याद रखिएगा कि सभी अब मतलब सभी क्रियाओं का मुख्य बिंदु क्या है मित्रों, छात्र है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न नंबर सत्ताईस, प्राथमिक शिक्षा में मदद करता है, ठीक है। प्राथमिक शिक्षा में क्या मदद करता है? बच्चों का सामाजिकरण, बच्चों का लोकतंत्रीकरण, ऑप्शन नंबर सी पाठ्यक्रम की समझ, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा तो वो हो जाएगा कि प्राथमिक शिक्षा में क्या मदद करेगा, बच्चों का लोकतंत्रीकरण। बच्चों का लोकतंत्रीकरण का मतलब ये है कि बच्चा अपने परिवार से किस तरीके से अटैच है, ठीक है, अपनी मित्र मंडली से किस तरीके से वो बात करें। लोकतंत्रीकरण यानी कि वो एक प्रकार का छोटा सा एक लोकतंत्र अपने आप में ही होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। अब अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर अट्ठाईस, छात्रों को प्रेरित करने की सही विधि। अगर हमें हमारे छात्रों को प्रेरित करना है, मोटिवेट करना है, तो उसके लिए सही विधि क्या होगी, ठीक है। दंड देना, फटकारना, प्रशंसा, मारना पीटना। देखिए मित्रों यहाँ पर भी आप एक बात बहुत अच्छे से याद रखिए कि N C F zero five ने या भारत सरकार की नई शिक्षा नीति के अनुसार हम बच्चों को दंड नहीं दे सकते, उन्हें मानसिक रूप से भी हम दंडित नहीं कर सकते और फिजिकल रूप से तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो छात्रों को प्रेरित करने का सबसे अच्छा और बेस्ट जो ऑप्शन है वो है हमारा प्रशंसा करना। अगर बच्चा कोई छोटे से छोटा भी काम अच्छा कर रहा है तो उसकी प्रशंसा करो, वो बिल्कुल प्रेरित हो जाएगा, मोटिवेट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और ये बात आप बिल्कुल याद रखिएगा कि कहीं से कहीं तक हमें बच्चों को ना तो मानसिक रूप से दंडित करना है, ना ही उन्हें शारीरिक रूप से किसी भी प्रकार का दंड देना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी। और ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर उनतीस, ठीक है। शिशु के प्रति सहानुभूति एवं प्यार दुलार किस संवेग की उत्पत्ति होती है? शिशु के प्रति सहानुभूति एवं प्यार दुलार से किस संवेग की उत्पत्ति होती है? जो संवेग है, मतलब कहना चाहिए जो संवेग होते हैं वो जन्मजात होते हैं, ठीक है। क्रोध, भय, अनुराग, आक्रामकता। क्रोध, भय, अनुराग, आक्रामकता। तो अगर हम किसी भी शिशु के प्रति प्यार और दुलार रखेंगे तो उसके अंदर कौन सी सहानुभूति उत्पन्न होगी? तो हो जाएगा हमारा आंसर मित्रों ऑप्शन नंबर सी, अनुराग यानी कि प्रेम, ठीक है। अनुराग यानी कि प्रेम, ठीक है। तो प्रेम नामक उसके अंदर संवेग की उत्पत्ति होगी, ठीक है। अब ये हमारे practice set का last question, question number thirty. सामान्य बुद्धि बालक प्रायः किस अवस्था में बोलना सीख जाता है? ठीक है, सामान्य बुद्धि सामान्य बुद्धि वाला जो बालक है वो प्रायः किस अवस्था में बोलना सीख जाता है? ऑप्शन नंबर ए ग्यारह माह, ऑप्शन नंबर बी सोलह माह, ऑप्शन नंबर सी चौंतीस माह, ऑप्शन नंबर डी इक्यावन माह, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी, मतलब सामान्य बुद्धि का जो बालक है वो कम से कम दो साल <clears throat> से थोड़े से कुछ महीने ज़्यादा उसमें ही वो क्या हो जाएगा, मतलब कहना चाहिए कम से कम ढाई साल में वो अच्छे से बोलना सीख जाएगा सामान्य बुद्धि वाला बालक, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। बात करें, मतलब ये हो गया हमारा आज का जो practice set था। तो मित्रों और भी practice set आएंगे तो प्लीज़ आप सारे के सारे practice set देखिएगा, बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कीजिएगा पॉजिटिव होकर, ठीक है। हम लोग आप लोगों के साथ में हैं और अब मिलेंगे हम अगले practice set में। environment के practice set भी चल रहे हैं, environment के pedagogy के लेक्चर्स भी चल रहे हैं, तो आप प्लीज़ सारे वीडियो देखिए और channel पर बने रहिएगा, ठीक है। तो अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.